अफगानिस्तान चे तालिबान दे कबजे बाद एक सो पंजा पार्तिय नुदेश लेके परतिया गलोब मास्टर काबूल दे कुर्दुवारे टिशरन लेके बैठी सिखा ने विलाई मददी कोहार सफीर आर्टंडन बोले अजेवी कई पार्तिय अफगानिस्तान दे वेच अफगानिस्तान दे पार्तिय दुवल्ले वपार ते तालिबान दा माड़ा परछामा हजारान लोकां दी रोजी रोटी ते लटकी तलवार हलात खराब होन करके करोड़ां दे नकसान दा अनुमान हर वरे हुंदै एक हजार करोड तो वाद दा वपार अकाली दल ने कॉंग्रस रू के नली बिनाई जन तक चारशीट नाम दे केताब कैप्टन दे मंत्रियां ते लाइब को टाले अंदे इलजाम सुभीर बादल बोले पंजाबियां दे दिल दी गाल जानन लेई सौ दिना लेकरांगा पंजाब दी आत्राव अफगानिस्तान दे वेच तालिबान दे कबजे तो बास तेती लगातार विगड़ दी जारिये लोग देश छड के पजना चौन्दे ने ते ओधर पारत दी हवाई फोज दे वलो पेजे गे प्लेन दे वेच एकसो पंजाब पारतियान वापिस लेंदा गया पर अजेवी कई पारती नागरिक अफगानिस्तान दे वेच फसे होईने खास करके काबूल दे गुर्द्वारा साब दे वेच सैकडे सिक ते हिंदू परिवारा ने शर्न लई होई है ते ओवी पारत सरकारनू अपील कर रेने के जल्द तो जल्द उना नुवियो थो कड़िया जाए पारती सफारत खाने दे अफसर स्टाफ ते आईटी बीपी दे जवानने जिना ने लंगी राज जाक के कटी क्योंकि तालिबान दे लड़ाकों दे नाक्यानू पार करके एरपोर्ट पहुंचना कोई सौखा काम नहीं सी मुश्किल दा अंदाजा इसे तो लाया जा सक्दा है के जो राव वी मिनिट दा सी उसनो पार करन दे लई तेन कंटे तो वद्धा वक्त लगया पर मिशन काबूल तेहत पारत अपने नागरिकानू सुरख्यत देश लँच काम्याब्या पर अजेवी कई पारती मदद दीचाक्च बैठेने फिस्टेशन काबूल प्रॉट एफ इंदा देशने के लिगलावाब्या तो लगतशत हैं प्रॉट एफ मिन भर्शियों प्रॉट और समयस् पर स्वर्टेशन का मैं एपनूल था अट बढूलार उन हम परत व इस उन्स प्रॉट पर समत्रश्यशन का साइब पूस्तितर का एक सो पंजाब आर्टियों नो इस प्लेन दे जरीए वापिस लेंदा गया पर काबुल दे गुर्दवारा साहिब करते परवांच अजे वी तिन सो दे करीब हिंदू अते सेक्ट परिवार ने जो पारस सरकार नो मदद दी गुहार लारे ने देखी दस मिनिट पहले मेरी एक गुर्दवारा में महतपूर्ण आदमी जो मौजूद है उनसे फोन पर बात हुई है उन्होंने कहा तकरीबन तीन सो लोग यहां पर हैं और उनमें से सो के करीब बहिलाए हैं और पचास बच्चे भी हैं यह लोकल्स भी हैं और जिनके पास भारत का पासपोर्ट है वो लोग भी हैं उन्होंने कहा खाने पीने की कोई दिक्कत नी है लेकिन बहुत डरे सहमे हुए हैं सब लोग और यहां पर उन्होंने कहा है कि तालिबान ने अभी ना तो तालिबान इस गुर्दवारा की तरफ आया है और ना ही उन्होंने इस तर जो नहीं के साथ हमें भी बाहर निकाला जाए चौती बात उन्हें ने महत्रपूर्ण ये बताई कि अब काबूल में स्थिती ज्यादा खराब है लेकिन जो चोटे प्रोविंस जिन पर पहले तालिबान ने कपजा किया था वहाँ हालात नॉर्मल हो गए हैं और बहुत सारे लोग जो काबूल से अपने ग्रामीन इलाकों की तरब जा रहे हैं काबूल देविच स्थिती बत तो बत्तर हुंदी जा रही है क्योंकि तालिबान दा सारा त्यान फिलहाल राजतानी काबूल वाल है एसलिए होरना सुबें वल लोकाने कूच करना शुरू कर देता है पर अफगानिस्तान तो जो तस्वीरा सामने आरियाने उपरेशान करन वालियाने काबूल पूरी तरह दिनाल तालिबान यह दे के रेचे रफ्यूजी केंप्स दे वेच लोग हालो बेहालने पर इस सब दे दर्म्यान तालिबान अपने कटर पंथी अक्स नो तोड़नदा दिखावावी कर रहे है तालिबान दे एक लीडर ने अफगानिस्तान दी मेला न्यूज एंकर नो इंटरव्यू देता है ते नाली सरकारी मुलाजमा नो अपील भी कीती है के कम ते पर ताउथ वानो कोई खत्रा नहीं है ओधर अफगानिस्तान दे साबका राश्रपती हामिद कर जई है ते तालिबान दर्म्यान गलबादी कोशिच चल रही है तालिबान दे अगवाई दे वेच हामिद कर जई, डॉक्टर अब्दुल्ला दे गुलबदीन दे दर्म्यान हुनवाली गलबाद दे वेच मकसद ए है के तालिबान नो मिली जुली सरकार्च लॉन दिली मनाया जाए दो दहा के पहला यानि की 2001 दे वेच 9-11 देशित गरदी हमले दा बदला लेंद ली अमरीकी फौजां अफगानिस्तान दी तर्ती ते गईयां सन पर जिमें ही अमरीकी फौज वापिस पर थी अफगानिस्तान दे वेच लोकां दे हाल तर्स योग हो गए हाला कि इस ते स्पस्टी करन जो बाइडन ने वी दिता है क्योंकि लगातार अमरीकी सरकार ते सवाल खड़े हो रे सन पर जो बाइडन ने स्पस्ट कर देता है कि सही वक्त कोई भी नहीं होना सी फौज नूँ वापिस बलौन दा ते नाले अफगान सरकार ते फौज दी जिम्मेवारी अपने देश देले लड़ना ना कि अमरीकी फौज दी I stand squarely behind my decision. After 20 years, I've learned the hard way that there was never a good time to withdraw U.S. forces. That's why we're still there. Afghanistan political leaders gave up and fled the country. अमरीकी फौज नूँ वापिस बलौन ते अफगानिस्तान जो पैदा हुए हलातां ते अमरीका दे रास्टरपती जो बाइडन ने चुपी तोड़ी ते ठीकरा पन्या अफगानी सरकार दे से तालिबान दे कबजे वाले अफगानिस्तान तो जदो तो दिल देहला देन वालियां ते खानाम करन वालियां तस्वीरा नशर हो रियाने सवाल सुपर पावर अमरीका ते उठ रेने जिस्ते सफाई देन दुनिया दे सामने आए रास्टरपती जो बाइडन अमरीकी फोज बीते 20 साला तो अफगानिस्तान चे एसे दोरानी अफगानिस्तान कुछ शांती बहाली होई सी हलात कुछ सुदरे सन पर हुण जो बाइडन इस पस्ट कह देते है कि उनना दा मकसद दैशतना लड़ना सी किसे रास्टरदा निर्मान करना ने पर फिर वी उनना ने अर्मा खर्च के अफगानी फोज नो मजबूत कीता पर अफगानी सरकार ता बिना लड़े ही पाज गई आफगानी सरकार बिना फ्रूटने सर्टरदा च्रूटों प्रूषा फ्रूटने सर्टान गजमानिस्तर उनरे प्रूटने सर्टान पर्णस्र कर लड़े हैं अवानी यह पूम्हार Chicago, working in a Afghan military force of some 300,000 strong. Incredibly well equipped, a force larger in size than the military's of many of our NATO allies, we gave them every tool they could need. We paid their salaries, provide it for the maintenance of their Air Force, something that Taliban doesn't have, Taliban does not have an Air Force. टालिबान नाल अमरीकी फोज दी जंग दे दोरान अफगानिस्तान दे चार रास्ट्रपती बदल गे पर अफगानिस्तान दा मुकदर ना बदलिया सियासत दा दस्तूर है के जिम्मेवारी टालन ले पिछले हैं सरकाना ते पला चाड़ना पेंदै अमरीका वी इस तो वकरा ने जो बाइडन ने ट्रॉंप सरकार दे दोरान तालिबान नाल होई समझोते ते सवाल खड़े की ते पर अपना टीचा मुकमल करन दे ले अमरीकी हित पूरंदा दाम भी परिया ट्रॉंट सरकार दे लीडलाद का टॉचानाद की टॉर एफ बाहर है नेग़ डिएक लिएक टालन आ सब्सक्राइब होईब तो ट्रॉंच टैसाति वे से वाथ काईन अविए इस वे लाप बान से बाइब जड़े ingen स troph daí अख कर आवanti कर दो अलेक हमक श्य स्यमक्राइ्ध अभूड़ास को और दो हजार तो वद अमरीकी फौजी बीते दो दहाक्यां दोरान जंग च जानगवा चुके ने हजारान जखमी होई ने पर हुण अमरीका नो एकीमत बहुत ज्यादा लग रही है एसे लिए अमरीका हुण होर जोखम चुकन नो त्यार नहीं है 9-11 दा बदला लैनली अमरीका ने अफगानिस्तान फौजां पे जियांसन उसामा बिलादे नो 10 साल पेला लाब लेया पर बावजू देश दे 10 साल बाद अमरीकी फौज उत्थे ही रही पर हुण अमरीका ने कैके किनारा कर लेया कि अपने देश लेई लड़ना अफगान लोकां दा काम सी ना कि अमरीकी फौजां दा पारते अफगानिस्तान दे दर्म्यान हजारा करोड़ दा वपार हर वरे हुंदय पर हुण तालिबान ने कबजा कर लेया अफगानिस्तान ते एसे लिग किमे पर बावित होवेगा वपार दिखावागे ब्रेक दे उस पार अफगानिस्तान ते तालिबान दा कबजा होया थे एदर पंजाब दे विच हजारा लोका दी रोजी रोटी ते तलवार भी लटक गई क्योंकि अफगानिस्तान ते पारत दे दर्म्यान हर वरे हजारा करोड़ दा दुवला वपार हुन दे अमरे सरते लुद्याना दे वेच वड़े पदर ते वपारी इस वपार दे नाल जुड़े होई ने पर क्योंकि हुन तालिबान दा कबजा हो गया ते पारसरकार तालिब देवेट विस्थार देनल रिश्वार करोडां दा नुकसान चलना पैसक देए जुरूर अफ़क्ट होईगी एही हाल अमरिस सर्च है सगोएथे तेहलात हो और गंबीर ने क्योंकि दोवा मुलकां दे दर्मियान हर वरे एक हजार करोड तो वाद दावपार हुंदै परहुंचा आके सपासे है के पारस सरकार दी की पॉलिसी होईगी स्तेती कदो सुद्रेगी कुछ नी कह सकते है आनवाला समाई दसेगा की होएगा की नहीं आएगा किस ता पहर चलेगा किस ता नहीं चलेगा झाल रडिक्षं स्टिल कोई ब्रडिक्षिंट कुई परडिक्षिं ने अफगानिसान ते पारच चंगी वपारिकसांट सी, पारत वर्दी गिंती देवेच सुके मेवे यानी की ड्राइफ रूट्स पारत पेज़ दा सी, अटे कमी ओन ते दालां ते प्याज वी, पारत ते अफगानिस्तान दे दर्म्यान हजारा करोड दा दुवला वपार हुंदे, मुनक्के, अंजीर, अकरोड, बदाम, खुमान, पेस्ता ते काजू अफगानिस्तान तो आंदे ने, ते पारत वी, कन, कौफी, इलाइची, काली मेर्ज ते कपड़ अफगानिस्तान पेज़ दे, दोज़र वी ते एकीच दोवा मुलकां दे दर्म्यान 10,387 करोड रुपे दा वपार हुया, दोज़र उन्नी वी दे वेच दोवा मुलकां दे दर्म्यान 11,131 करोड रुपे दा वपार हुया, थोड़े ना थोड़ा बहुत ना बहुता चलता थी, वपार हुआ अफगानिस्तान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रिमेंट 2010, इस समझाते दे तहत हवाई अड़े, रेल्वे स्टेशन, सडकां ते बंदर गाहां दे जरिये वपार दिया गया सी, 2010 दे समझाते करके 1905 दे समझाता राध हो गया सी, पारत तो अफगानिस्तान दरम्यान हून वले वपार दे लई दो रूट सन, जिनन दे वेचो एक के सी के काबल तो पेशावर, फिर तुर्खम बॉडर जरिये, इसलामाबाद तो लहौर ते फिर अटारी वाला रूट पर हों कारोबारियां ते वपारियां ये नजराँ पारत सरकारवल ने, क्योकि अफगानिस्तान जे तालीबान दा कबज है ते पारत तालीबान नूं मानता नहीं दिन दा? ंजे इच सवाल है के कारोबार प्रती पारत सरकार दा की रुक रहेगा? पाकिस्तान दे लहौर चे शेरे पंजाब महराजा रंजीत सिंग दे बुत दी पांतोड कीती गई है पुलिस ने मुल्जम रिजवान नों गिरिफतार कर ले है तस्वीराच दिखाई दे रहे है कि किमिय शक्स बुत दी पांतोड कर रहे है मौके ते मजूद लोग इसनों रोकन दी कोशिश कर रहे हैं एक तो बाद एक कई वार बुत दे हमले कीते गए जिस तो बाद इसनों पान के हेठा सुटे गया दावा कीता जा रहे है कि पाकिस्तान दे तहरीके लैबे कटर पंथी समूदे मेंबरा ने इस कटना नों अंजाम देता है इस मामले ज़ पुलिस ने एक शक्स नों हिरास चले है पुलिस दावा कर रही है कि हमलावर इस बोतदा विरोत कर रहे सन इस बेहत शर्मनाक वारदा तो बाद लहोर पुलिस मामले दी जाच कर रही है देखें बदकिसमती है कि यह एक अफसोसनाक वाकिया है और एक माइंड सट के साथ किशी सक्स ने यहां की तारीख को जटलाने की कोशिश किया है देखें इस तरह की चीजे करने से तो फिर तो डेफिनिलिलि यहां पे महराजा रंजीस सिंग जो है वो इन किले से उनकी यादें जूड़ी है फिर तो इस तरह का माइंड सट हो तो फिर तो पूरे कले कोई मसमार किया जा सकता है लेकिन ऐसे माइंड सट के साथ मैं फिर उन लोगों को मैसेज देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में इंटरफेथ हामनी की फजा जो है बड़ी जबरदस्ता है जब महराजा रंजीस सिंग जी के प्रतिमा स्टेच्चू को तोड़ा गया ये गटना पहली बार नी तीसरी बार हुई है और ये तीनों बारी तरीके लिवास जो की एक वहां की कट्रवाद संस्ता है जिसका मुखिया पहले रिजवी रहा और उसने भी बहुत महराजा रंजीस सिंग जी के बारे में अब शब्द भूले अब उनी के कारकुनों के द्वारा ये आज उनकी प्रतिमा को तोड़ा गया ये बहुत ही कट्रवाद की एक मिसाल है इस तो पहला वी इस बुत्ते कई हमले हो चुके ने इसनों स्थापत करनदे दो महीने बाद स्ट्रेची नों तहरीके लेबक दे मेंबरा ने तोड़ देता सी दोवानों पुलिस ने गर्फदार कीता सी एटिवेला होचले लेक छोड़े वक्फेदा पर ब्रेक दोस पार खबरेंदा सिल्सला जारी रहेका जिवे जिवे विदान सबा चोणा दा वक्त नेडे आ रहे हैं उमें उमें पंजाब दा स्यासी पारा लगातार वद्दा जा रहे है स्यासी तेरा एक दूजनू के एरंदा कोई मौका नहीं चाड़ रहे हैं नमिनमे तरीके लबरियाने ते हुन श्रोमनी अकाली दल देवलो त्यार कीती गई है जन तक चार शीट इस देवेच की ने इलजाम की सवाल खड़े कीते गए ने देख देश रिपोर्ट देवेच जेडे लोग मिलना चांदे सी उना नू डांगा नाल मार के पजाया एक तो माड़ा मुक मंतरी नलैक मुक मंतरी निखेद मुक मंतरी अज तक पंजाब जनी होया एक पहुत बटी चार शीट असी श्रोमनी खाली दल ने बनाई है ऐस चार शीट नू पंजाब देख हर चोणा दे मौसम चे इलजामा दी चड़ी लगिये सवालां दी वाचड से दा सत्ता दी कुर्सी ते बैठी कॉंग्रस वाले कैप्टन सने कॉंग्रसी मंतरियानू कटेरेच खडा कीता गये सादू सिंग तरमसोद बलबीर सिंग से दू पारतपूश नाशू सुन्द शामा रूडा अजेहे कई कैबिनेट मंतरी ने जिनाते वरेने सुखबीर सिंग बादल कि में तरमसोद ने ग्रीब बच्चानियां पड़ाई दी स्कालर्शिप स्काम कीता कि में इंडस्ट्री मिनिस्टर सामसंदर रूडा ने जे सीटी जमीन वेज के चार सो क्रोड रूप ये दा कबला कीता कि में आशू ने आपनी कंक ते चुने दे स्काम कीते एक बहुत बटी चार सीट असी श्रोमनी काली दल ने बढाई है एस चार सीट नू पंजाब दे हर कार विच पजाया जाऊगा हर शेर विच पजाया जाऊगा वार पिंडा विच एस चार सीट नू पजाया जाऊगा ये इल्जाम होना काली दल गली-गली करकर पहुंचोन दी कोशिश है सुखबीर सिंग बादल सौ दिन दिली पंजाब दी यात्रा करंगी गल पंजाब दी नाम दी वेबसाइट भी लॉंच कीती है लोग काँ दे दिल दी गल जानन दिली पिंड पिंड जाके वाड वाड जाके अगले सौ दिन वो एक एक कर विच पंजाब जानगे अनली शरकार की करे थोड़े वास्ते थोड़े हलके वास्ते थोड़े शहर वास्ते थोटे महले वास्ते ऐस वेबसाइट तुसी जरूर अपना मेसेज पेजो शोमनिया काली दल दे परदान कैप्टन ते कैप्टन दे मंत्रियां बाद कॉंगरस दे परदान नवजोचिंग सिद्धू दुवाड़े होना भी ना पुले नवजोचिंग सिद्धू दे दावियां ते कुछ एंउ सवाल खड़े कर रहे ने क्यों ठीक रहे है जे रपोर्ट है दे जंतक करते मैं कैप्टन अमरिंदर सिंग नुँ बेंती करता है जड़े सिद्धू दे खलाफ जड़ी और रपोर्ट लोगोई पेठ़्िया विजलस दी ओवी जंतक करना जड़े सिद्धू ने फगवाडे अपने जीरक पूर्ट लेके अंबर सद्धू के जलंदर मंत्री सी जड़े सिद्धू ने प्रेंका गांधी नुँ कहके रुकाई सी अपनी रपोर्ट कैप्टन अमरिंदर सों को उवी जंतक होनी चाहे दिया किसान अंदोलन ते पंजाब जो मुलाजमा दी माडी सिती तो बाद हलात जिहे हो गेने के लगपक सारियां स्यासी पार्टियां तो लोग खाफाने पर चोणा दी रोत ते इसले वोटरां दी नवज डोहन दे लेई सारियां तेरां पबापार ने बिजली नौकरियां वाले तमाम वादयां तो लेके जाती समय करन फिट करन दी कोशिश हो रिये फ्रेंट फूर्ट देवेच आज़े लिया नहीं मैंनू दो इजाज़त पर लीड स्टोरी देवेच तफसील देनाल देखना ना पुलना कि अफगानिस्तान दे वेच तालिबान दे कबजे तो बाद किनने गंबीर हो गए ने हलाग